प्रथम वर्ष राजनीति विज्ञान एमडीएस यूनिवर्सिटी के विद्यार्थियों, मैं Dr Gabriel Khan सह आचार्य राजनीति विज्ञान राजकीय महाविद्यालय अजमेर। हमारा जो विषय है वो है आपका पेपर सेकंड, द्वितीय प्रश्न पत्र, प्रमुख भारतीय राजनीतिक विचारक। इसमें हम कर रहे थे मनु। मनु में हमारा जो आज का विषय वो है युद्ध एवं युद्ध के प्रति दृष्टिकोण। मनु के युद्ध एवं युद्ध के प्रति क्या दृष्टिकोण रहे, ये हमारा आज का टॉपिक है, आज का विषय है। तो मनु ने युद्ध एवं युद्ध के प्रति दृष्टिकोणों को चार भागों में विभाजित किया है, चार भागों में बांटा है। पहला है युद्ध का औचित्य, युद्ध का औचित्य, दूसरा है युद्ध के प्रकार, युद्ध के प्रकार, तीसरा है युद्ध के नियम, युद्ध के नियम, और चौथा है विजित राष्ट्र एवं उसके प्रति, उसके धन के प्रति विजेता राष्ट्र का व्यवहार, विजित राष्ट्र एवं उसके धन के प्रति विजेता राष्ट्र का व्यवहार। ये चार भाग हैं जिसमें मनु ने युद्ध एवं युद्ध के प्रति दृष्टिकोण को विभाजित किया। तो हम पहला लेंगे युद्ध का औचित्य। मनु ने युद्ध के औचित्य को स्वीकार किया है। मनु युद्ध के औचित्य को स्वीकार करता है, किंतु उसने राज्य हित में, उसने ये कहा है कि राज्य हित में, वो कहता है कि राज्य हित में युद्ध को अनिवार्य एक और एकमात्र आधार नहीं मानना चाहिए। मनु ने कहा है कि राज्य के हित में युद्ध को अनिवार्य एवं एकमात्र आधार के रूप में स्वीकार नहीं करना, नहीं किया जाना चाहिए। मनु ने भी स्वीकार नहीं किया। अनिवार्य एवं एकमात्र साधन के रूप में, एकमात्र आधार के रूप में मनु ने भी युद्ध को स्वीकार नहीं किया था। राज्य हित की पूर्ति में, राज्य का जो हित है उसकी पूर्ति के लिए अपनाए जा सकने वाले साधनों, जो साधन अपनाए जाते हैं, अपनाए जा सकने वाले साधनों की तुलनात्मक वरीयता, तुलनात्मक वरीयता की जाए। तुलनात्मक वरीयता के क्रम में मनु ने युद्ध को अंतिम स्थान दिया है। यदि तुलनात्मक वरीयता की जाए तो मनु ने युद्ध को अंतिम स्थान दिया है। युद्ध अंतिम विकल्प है। जब राजा के पास कुछ नहीं बचेगा तो वो युद्ध करेगा। युद्ध अनिवार्य नहीं है, अनिवार्य और एकमात्र साधन या आधार नहीं है। मनु ने इसे स्वीकार नहीं किया। मनु ने अंतिम विकल्प के रूप में युद्ध को स्वीकार किया। अंतिम विकल्प। मनुस्मृति में मनु ने शासक को, मनुस्मृति में मनु ने शासक को परिस्थितियों के स्वराष्ट्र के प्रति अनुकूल होने की दशा में ही, परिस्थितियां यदि स्वराष्ट्र के अनुकूल हो जाए, स्वराष्ट्र के अनुकूल होने की दशा में दूसरे राजा पर आक्रमण का परामर्श दिया है। होने के यदि उसकी परिस्थिति अनुकूल हो तो ही वह दूसरे राजा पर आक्रमण का परामर्श दिया उसने, दूसरे राजा पर आक्रमण कर सकता है। मनु का मत है कि राजा अपनी सेना आदि को शक्तिशाली, यदि राजा अपनी सेना को शक्तिशाली समझे और शत्रु की सेना को इसके विपरीत समझे, यदि खुद की सेना को शक्तिशाली समझे और शत्रु की सेना को इसके विपरीत समझे तो उसे आक्रमण करना चाहिए, अन्यथा उसे आक्रमण नहीं करना चाहिए, आक्रमण करना चाहिए। युद्ध के समय, युद्ध जो जब हो रहा है, युद्ध के समय दोनों पक्षों की विजय पराजय अनिश्चित होने के कारण मनु शासक को सामान्यतः युद्ध के त्याग का परामर्श देते हैं। विजय पराजय अनिश्चित हो तो मनु शासक को युद्ध के त्याग का परामर्श देते हैं, युद्ध को त्याग कर देना चाहिए। मनु ने साम, दाम और भेद, साम, दान और भेद तीनों विकल्प या तीनों उपायों के विफल होने की दशा में जब तीनों उपाय विफल हो जाएँ, तीन उपाय जो है साम, दाम और भेद, ये तीनों उपाय विफल होने की दशा में आत्मरक्षार्थ, आत्मरक्षा के लिए, आत्मरक्षार्थ ही युद्ध को अंतिम विकल्प के रूप में स्वीकार किया है। यदि ये तीनों विकल्प, ये तीनों उपाय जो है, ये तीनों विफल हो जाएँ तो ही युद्ध को अंतिम विकल्प के रूप में मनु ने स्वीकार किया है। राजा को अंतिम विकल्प के रूप में कहा है कि यदि उसके सामने कुछ नहीं बचे तभी उसे युद्ध करना चाहिए, अन्यथा उसे युद्ध में नहीं उलझना चाहिए। ये था पहला युद्ध का औचित्य। मनु ने युद्ध के औचित्य को तो स्वीकार किया, लेकिन युद्ध को अंतिम विकल्प के रूप में प्रस्तुत किया है। युद्ध अंतिम विकल्प है, और वो भी युद्ध उस स्थिति में जब राजा की दशा, राजा की सेना शक्तिशाली हो और शत्रु पक्ष की सेना निर्बल हो, तभी उसने युद्ध करने का परामर्श दिया। ये था पहला पॉइंट। दूसरा आता है युद्ध के प्रकार। मनु ने युद्ध के मनुस्मृति में दो प्रकार बताए। मनुस्मृति में मनु ने युद्ध के दो प्रकार बताए हैं, धर्म युद्ध और कूट युद्ध। धर्म युद्ध और कूट युद्ध। पहले लेंगे हम धर्म युद्ध। धर्म युद्ध की संज्ञा मनु ने उन युद्धों को दी है। धर्म युद्ध की संज्ञा मनु ने उन युद्धों को दी है जो शत्रु द्वारा युद्ध हेतु आमंत्रित किए जाने पर, जो शत्रु द्वारा युद्ध हेतु आमंत्रित किए जाने पर समस्त नैतिक नियमों जैसे, समस्त नैतिक नियम जैसे सोए हुए व्यक्ति को ना मारा जाए, जो व्यक्ति सो रहा है उसको ना मारा जाए, असैनिकों से युद्ध ना किया जाए, जो असैनिक है उनसे युद्ध ना किया जाए, शरणागत जो शरण में आ गया, शरणागत योद्धा पर पर प्रहार ना किया जाए, शरणागत योद्धा जो है उस पर भी प्रहार ना किया जाए, का पालन किया किया जाना चाहिए। धर्म युद्ध के अंतर्गत जितने भी युद्ध हैं वो नैतिक नियमों के पालन करने पर बल देते हैं। नैतिक नियमों का पालन किया जाना ही धर्म युद्ध है। यदि धर्म युद्ध लड़ा जा रहा है और वो धर्म युद्ध है, पहला प्रकार धर्म युद्ध। धर्म युद्ध की संज्ञा उन युद्धों को दी है जो युद्ध लड़े जा रहे हैं उन युद्धों को दिए जिसमें शत्रु द्वारा समस्त नैत शत्रु द्वारा आमंत्रित किए जाने पर, शत्रु ने यदि आमंत्रित किया है, आमंत्रित किए जाने पर समस्त नैतिक नियमों की पालना की जानी चाहिए। समस्त नैतिक नियम कौन से हैं? जैसे सोए हुए व्यक्ति को ना मारना, असैनिकों पर प्रहार ना करना, शरणागत योद्धा जो शरण में आ गया, शरणागत योद्धा पर प्रहार ना करना, ये सब नैतिक नियम है जिनकी पालना करनी चाहिए। ये धर्म युद्धों के अंदर आता है, धर्म युद्ध की संज्ञा है। दूसरा आता कूट युद्ध। जिन युद्धों में नैतिक नियमों की अवहेलना की जाती है, जिन युद्धों में नैतिक नियमों की अवहेलना की जाती है, मनु उन्हें कूट युद्ध की संज्ञा देते हैं। नैतिक नियम नहीं है जिन युद्धों में, मनु उन्हें कूट युद्ध की संज्ञा देते हैं। मनु ने कूट युद्ध के अंतर्गत निम्न युद्ध क्रियाओं को समावेश किया है। मनु ने कूट युद्ध के अंतर्गत कुछ क्रियाएँ हैं जिनको समावेश किया, जिनको लिया है। वो कौन कौन सी है? पहली, शत्रु को पीड़ित करने के लिए, शत्रु को पीड़ित करने के लिए उसके चारों ओर घेरा डाल लेना, पीड़ित करने के लिए उसके चारों ओर घेरा डाल लेना, या उसके भूसा, अन्न, घास, भूसा, अन्न, घास, जल, ईंधन को नष्ट कर देना, या उसके भूसा, अन्न, जल, घास, ईंधन को नष्ट कर देना। पहला, चारों ओर घेरा डाल लेना और उसके इन सभी चीज़ों को नष्ट कर देना। दूसरा आता है शत्रु के नहर, कूप आदि को नष्ट कर देना, शत्रु के नहर, कूप आदि को नष्ट कर देना, नगर के परकोटे को नष्ट कर देना, खाई को प्रवेश योग्य बनाने हेतु मिट्टी से भर दिया जाना, खाई को प्रवेश हेतु बनाने के लिए मिट्टी से भर दिया जाना, और रात में, रात्रि में, रात को वाद युद्ध के वाद्य यंत्रों की सहायता से शत्रु को भयभीत किया जाना, और रात में युद्ध के वाद्य यंत्रों की सहायता से शत्रु को भयभीत किया जाना, शत्रु को भयभीत करना, शत्रु को भयभीत करना, यह था दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट आता है शत्रु पक्ष के सेनापति, शत्रु पक्ष का जो सेनापति है, मंत्रियों को लालच देकर अपने पक्ष में किया जाना। शत्रु पक्ष के सेनापति और मंत्रियों को लालच देकर अपने पक्ष में किया जाना एवं शत्रु के द्वारा किए जा रहे कार्यों का गुप्त ढंग से ज्ञान प्राप्त करना। शत्रु के द्वारा जो कार्य किए जा रहे हैं उनका गुप्त रूप से ज्ञान प्राप्त कर लेना। ये थे तीन कूट कूट युद्ध जो है उसके तीन क्रियाएं थी जो मनु ने बताई हैं, जिनका समावेश किया। कूट युद्ध किस प्रकार से किया जाता है, तो युद्ध के प्रकार हो गए धर्म युद्ध और कूट युद्ध। धर्म युद्ध हो गया जो नैतिक नियमों का पालन करते हुए लड़े जाएं। कूट युद्ध हो गया जिनमें नैतिक नियमों की अवहेलना हो। चार प्रकार की क्रियाएं, तीन प्रकार की क्रियाएं समावेश किए, तीनों प्रकार की क्रियाएं मैंने आपको बता दी। नेक्स्ट आता है युद्ध के नियम। युद्ध के नियम क्या होने चाहिए? मनु ने युद्ध के दौरान भी नैतिक नियमों की पालना पर अत्यधिक बल दिया है। युद्ध लड़ा जा रहा है, युद्ध के दौरान भी नैतिक नियमों की पालना करने पर अत्यधिक बल दिया। नैतिक नियमों की पालना होनी चाहिए, नैतिक नियमों की पालना करने पर अत्यधिक बल दिया है। मनु की युद्ध संबंधी नीतियों के विवरण से यह स्पष्ट होता है कि वह युद्ध के नियमों की युद्ध के नियमों की पालना करना आवश्यक मानते हैं। मनु युद्ध के नियमों की पालना करना आवश्यक मानते हैं। मनुस्मृति में प्रतिपादित कुछ प्रमुख नियम इस प्रकार हैं। मनुस्मृति में जो प्रतिपादित हैं कुछ प्रमुख नियम इस प्रकार हैं। पहला, तीन पांच प्रकार के नियम हैं। पहला, युद्ध में कूट शस्त्रों, कूट शस्त्रों जैसे जैसे कौन कौन से कूट शस्त्र हो सकते हैं? बाहर से लकड़ी आदि भीतर से घातक। बाहर से तो लकड़ी दिख रही है और भीतर से घातक है। बाहर से लकड़ी आदि भीतर से घातक। विष में बुझाए गए शस्त्र, विष मतलब जहर, जहर में बुझाए गए शस्त्र। अग्नि से प्रज्वलित अग्रभाग वाले शस्त्र, अग्नि से प्रज्वलित जो अग्रभाग वाले शस्त्र हैं उनका प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। युद्ध का पहला नियम, युद्ध में कूट शस्त्रों, कूट शस्त्र जो है उनका उनका प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। कूट शस्त्र कौन कौन से? जैसे बाहर से लकड़ी आदि भीतर से घातक। विष में बुझाए गए शस्त्र, अग्नि से प्रज्वलित अग्रभाग वाले शस्त्र, इनका प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट आता है, शरणागत शत्रु पर शस्त्र प्रहार नहीं किया जाना चाहिए। जो शत्रु शरण में आ गया, शरणागत शत्रु पर शस्त्र से प्रहार नहीं किया जाना चाहिए, उस पर किसी भी प्रकार का प्रहार नहीं किया जाना चाहिए अगर यदि वह शरण में आ गया तो। तीसरा, सोए हुए व्यक्ति पर शस्त्र सहित अथवा युद्ध में भाग नहीं ले रहे, सोए हुए व्यक्ति हो गया, शस्त्र रहित हो गया। सोए हुए व्यक्ति जो सो रहा है या व्यक्ति जिसके पास शस्त्र नहीं है, अथवा युद्ध में जो भाग नहीं ले रहा है, युद्ध में भाग नहीं ले रहे व्यक्तियों पर प्रहार नहीं किया जाना चाहिए। तीसरा नियम क्या आता है, यदि कोई व्यक्ति सो रहा है या युद्ध में भाग नहीं ले रहा है या शस्त्रों से रहित है, उस पर प्रहार नहीं किया जाना चाहिए, उस पर किसी भी प्रकार से प्रहार नहीं किया जाना चाहिए। चौथा आता है, युद्ध में योद्धाओं द्वारा जीता गया धन उन्हीं योद्धाओं को प्रदान किया जाना चाहिए। युद्ध में योद्धाओं द्वारा जो धन जीता गया है, योद्धा जो लड़े हैं उनके द्वारा जो धन जीता गया है वो उन्हीं को दे दे दिया जाना चाहिए, उन्हीं को दे देना चाहिए। और लास्ट है पांचवा पॉइंट, राजा द्वारा युद्ध में जीते गए धन में से प्रत्येक योद्धा को, राजा द्वारा जो जीता गया धन है उसमें से प्रत्येक योद्धा को उसके पुरुषार्थ के अनुसार भाग प्रदान किया जाना चाहिए, उसके पुरुषार्थ के अनुसार भाग प्रदान किया जाना चाहिए। ये थे युद्ध के नियम। अब लास्ट पॉइंट आता है, फोर्थ पॉइंट, विजित राष्ट्र एवं उसके धन के प्रति विजेता राष्ट्र का व्यवहार। विजित राष्ट्र जो है उसके धन एवं धन के प्रति जो विजेता राष्ट्र है उसका व्यवहार कैसा रहेगा। युद्ध में विजित धन के संबंध में मनु ने राजा को परामर्श दिया है। युद्ध में विजित जो धन है उसके संबंध में मनु ने राजा को परामर्श दिया है कि कम मूल्य के द्रव्य, जो कम मूल्य के द्रव्य हैं, युद्ध में जीतने जीत कर लाने वाले योद्धाओं को ही दे देने चाहिए। जो कम मूल्य के द्रव्य हैं उनको युद्ध में जो योद्धा जीत के लाए उन्हीं को दे देना चाहिए। मनु के अनुसार केवल बहुमूल्य रत्न, मनु के अनुसार केवल बहुमूल्य रत्न, सोना, चांदी एवं भूमि ही राजा द्वारा ग्रहण की जानी चाहिए। सोना, चांदी एवं भूमि ही राजा द्वारा ग्रहण की जानी चाहिए एवं उसका भी यथा समय सैनिकों के मध्य पुरुषार्थ के आधार पर आधार पर वितरण किया जाना चाहिए। उसका भी मनु ने कहा है कि उसका भी यथा समय सैनिकों के मध्य उनके पुरुषार्थ के अनुसार वितरण किया जाना चाहिए, पुरुषार्थ के अनुसार उसका वितरण कर देना चाहिए। मनु ने राजा को परामर्श दिया है कि विजित राज्य पर अपना शासन स्थायी बनाने के लिए, राजा को यह परामर्श दिया है कि जो विजित राज्य है उस पर अपना शासन स्थायी बनाने के लिए वहाँ के व्यक्तियों के प्रति उदारता एवं सहिष्णुता का व्यवहार करना चाहिए। वहाँ के जो व्यक्ति उनके प्रति कैसा व्यवहार होना चाहिए? उनके प्रति उदारता एवं सहिष्णुता का व्यवहार किया जाना चाहिए, जिससे वह शासन के कार्य में सहयोग प्रदान कर सके, जिससे वह शासन के कार्य जो है उसमें सहयोग प्रदान कर सके। मनुस्मृति में विजेता शासक को निर्देश दिए गए हैं, विजेता शासक जो है उसको निर्देश दिया गया है कि विजय लाभ के उपरांत प्राप्त की गई वस्तुओं का कुछ अंश, विजय के उपरांत जो प्राप्त की गई वस्तुएं उसका कुछ अंश देवताओं को एवं ब्राह्मणों को दान कर देना चाहिए। उसे उसका कुछ अंश तो देवी देवताओं को और कुछ अंश ब्राह्मणों को दान कर देना चाहिए। वह राज्य में विज्ञापित करे कि युद्ध में जिन व्यक्तियों ने उसके प्रति विरोध का आचरण किया है, ये भी कहे कि जिन व्यक्तियों ने उसके प्रति विरोध का आचरण किया है उन्हें अभयदान प्रदान किया जाना चाहिए। वह उन्हें अभयदान दे रहा है, उन्हें अभयदान प्रदान किया जाना चाहिए, इसलिए कि वह निर्भय होकर अपने अपने कार्य को कर सकते हैं, निर्भय होकर अपने अपने कार्यों को संपन्न कर सकते हैं। मनु ने विजित राज्य जो है के प्रशासन हेतु, विजित राज्य जो है उसके प्रशासन हेतु राज्य के प्रमुख व्यक्तियों की इच्छा जानकर, राज्य की प्रमुख व्यक्तियों की इच्छा जाने एवं उस राज्य के पूर्व शासक वंश के, जो उस राज्य का पूर्व शासक है उसके वंश के किसी व्यक्ति को राजा के पद पर नियुक्त करने को उचित माना है। उसी के ही वंश के किसी व्यक्ति को राजा के पद पर नियुक्त कर दे, राजा के पद पर नियुक्त करना उचित माना है। तथा विजेता राजा को परामर्श दिया है कि कि विजित राज्य के साथ कुछ शर्तों का निर्धारण कर ले, जो विजित राष्ट्र है उसके साथ कुछ शर्तों का निर्धारण कर ले जिनका विजित राष्ट्र द्वारा पालन किया जाना आवश्यक है, जिनका विजित राष्ट्र द्वारा पालन किया जाना आवश्यक है। ये था मनु का युद्ध एवं युद्ध के प्रति दृष्टिकोण, युद्ध एवं युद्ध के प्रति दृष्टिकोण।